गौरी देवी राजकीय महिला महाविद्यालय में बीएससी भाग तृतीय प्राणीशास्त्र का, प्राणीशास्त्र की छात्राओं का स्वागत है। मैं Dr. V. N. Pandey आपको प्राणीशास्त्र का द्वितीय प्रश्न पत्र पढ़ा रहा हूँ। इसमें हम लोग इकोसिस्टम के विभिन्न आयामों की चर्चा कर रहे थे। इसी इकोसिस्टम के अंतर्गत आज हम Trophic structure और ट्रॉफिक लेवल्स की बात करेंगे। बच्चों, अभी तक हमने production, consumption, food chain, food web आदि का अध्ययन किया है। ये पूरा का पूरा जो सेटअप है, जैविक सेटअप, बायोटिक सेटअप, हमने देखा था एबायोटिक और बायोटिक दो प्रकार के फैक्टर्स अध्ययन किए थे। उनमें से जो पूरा बायोटिक सेटअप है, जो बायोमास उत्पन्न करता है, अर्थात सोलर एनर्जी को प्राप्त करके इनऑर्गेनिक तत्वों से कार्बनिक तत्वों का निर्माण करता है और इस बायोमास को बायोलॉजिकल सिस्टम में कंज्यूमर से होता हुआ ट्रांसफ़र करता है, अर्थात कंजम्पशन की क्रिया करता है। इस पूरे बायोटिक सेटअप को, जिसमें प्रोडक्शन और कंजम्पशन होते हैं, इसको Trophic structure कहा जाता है। Trophic structure में प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर्स ये सभी शामिल होते हैं और इनकी मैकेनिज्म है खाया जाना और खाना, ईटिंग एंड बीइंग ईटन। इसी खाए जाने और खाने के द्वारा ही ऊर्जा का संप्रेषण इस बायोलॉजिकल सिस्टम में होता है। ये पूरा का पूरा सेटअप Trophic structure कहलाता है। इसका अर्थ ये हुआ कि किस प्रकार से ऊर्जा प्राप्त की जा रही है प्रकृति से और वो किस प्रकार से इस बायोटिक सेटअप में, इस जैविक तंत्र में आगे बढ़ रही है, यही Trophic structure है। Trophic structure में कई ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं। ये इस प्रत्येक जीव, जितने भी जीव हैं इकोसिस्टम में, उनको किसी न किसी लेवल पर रखा जा सकता है। ये इस पर निर्भर करता है कि वो अपने भोजन या ऊर्जा के स्रोत के लिए किस पर निर्भर हैं, कहाँ से वो अपना भोजन या ऊर्जा स्रोत प्राप्त कर रहे हैं और वो स्वयं किसके लिए भोजन या ऊर्जा का स्रोत हैं, अर्थात कहाँ से ऊर्जा ले रहे हैं या भोजन ले रहे हैं और किसको भोजन या ऊर्जा दे रहे हैं, जो कि आपने फूड चेन या फूड वेब में भी देखा था।
तो इसका अगर सामान्य अर्थों में कहें तो कि वो किसको खा रहे हैं और कौन उस उनको खा रहा है, इसके आधार पर ट्रॉफिक लेवल्स निर्धारित होते हैं। हर जीव किसी न किसी ट्रॉफिक लेवल पर होता है। सबसे बॉटम लेवल या सबसे पहला ट्रॉफिक लेवल प्रोड्यूसर्स का होता है। क्यों? क्योंकि ये सीधे ही प्रकृति से अकार्बनिक तत्वों को प्राप्त कर रहे हैं और वहाँ से ये बायोमास उत्पन्न करने का प्राथमिक बिंदु है, यहीं से बायोमास उत्पन्न हो रहा है। तो ये प्रोड्यूसर पहला स्तर होते हैं trophic level, first trophic level इस पूरे के पूरे ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में। इसके बाद अगला स्तर कंज्यूमर्स बनाते हैं। कंज्यूमर्स में जो प्राइमरी कंज्यूमर हैं, जिनको हर्बीवोर कहा जाता है, वो अगला स्तर बनाते हैं। हर्बीवोर के ऊपर सेकेंडरी कंज्यूमर अर्थात हर्बीवोर को खाने वाले कार्निवोर, ये नेक्स्ट लेवल बनाते हैं। और फिर कार्निवोर को खाने वाले का कार्निवोर्स, वो जो कि टर्शियरी कंज्यूमर्स कहलाते हैं, ये अगला स्तर बनाते हैं। तो ये हर स्तर एक दूसरे से ऊंचा स्तर है। सबसे निचला स्तर प्रोड्यूसर हो गया, उसके ऊपर का स्तर हर्बीवोर हो गया, उसके ऊपर का स्तर कार्निवोर हो गया और उससे ऊपर कार्निवोर को खाने वाले कार्निवोर हो गए। और डीकम्पोजर इसमें सबसे ऊपर का स्तर बना देते हैं ट्रॉफिक लेवल में। तो इस तरह से एक ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में ऐसी रचना होती है ट्रॉफिक स्ट्रक्चर, जिसमें बॉटम पर प्रोड्यूसर्स और टॉप पर डिकम्पोजर होते हैं तथा बीच की अवस्थाओं में कंज्यूमर्स के अलग-अलग ग्रेड, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शियरी, ये विभिन्न स्तर पाए जाते हैं। इनमें हर्बीवोर कंज्यूमर के ऊपर हैं, हर्बीवोर कंज्यूमर जो हैं ये प्रोड्यूसर्स के ऊपर हैं, कार्निवोर कंज्यूमर्स हर्बीवोर कंज्यूमर के ऊपर हैं और इसी तरह से एक के ऊपर एक ये स्तर बने हुए होते हैं। इन्हीं स्तरों को ट्रॉफिक लेवल कहा जाता है। तो इस तरह से किसी भी इकोसिस्टम में कम से कम दो ट्रॉफिक लेवल होने ज़रूरी है। Minimum two two trophic levels are essential. एक प्रोड्यूसर होना चाहिए जो बायोमास उत्पन्न करे और कम से कम उसको डिकम्पोज करने वाले डिकम्पोजर्स होने चाहिए। अगर प्लांट की ही डेथ हो जाए, मान लीजिए प्लांट को कोई और जीव नहीं खाता है, हर्बीवोर भी उसको नहीं खाए हैं, खा रहे हैं, और वैसे ही प्लांट नष्ट हो गया, गिर गया, तो डिकम्पोजर्स उसको नष्ट कर देंगे। इसलिए कम से कम दो लेवल होना किसी भी Trophic structure में आवश्यक हैं और वो दो लेवल्स हैं, प्रोड्यूसर ये हर सिस्टम में ज़रूरी है और दूसरा डिकम्पोजर ये आवश्यक हैं। इन दो लेवल्स के बिना कोई भी Trophic structure डेवलप नहीं हो सकता, नहीं बन सकता है। मैक्सिमम कितने लेवल हो सकते हैं? तीन हो सकते हैं या चार हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, छः भी हो सकते हैं। फूड चेन कितनी लंबी है इस पर निर्भर करेगा maximum number of trophic levels. कितने अधिक ट्रॉफिक लेवल होंगे ये निर्भर करेगा फूड चेन पर। जितनी लंबी फूड चेन उतनी अधिक संख्या में ट्रॉफिक लेवल। तो ये अनियमित है, किसी में तीन हो सकते हैं किसी Trophic structure में ट्रॉफिक लेवल्स, किसी में चार हो सकते हैं, किसी में पाँच भी हो सकते हैं और छः भी हो सकते हैं। तो इस तरह से फूड चेन को ही और फूड वेब ही ट्रॉफिक लेवल्स का निर्धारण करते हैं। अब हम देखते हैं एनर्जी फ्लो। इसमें मैंने आपको बताया कि कौन सा जीव भोजन या ऊर्जा कहाँ से प्राप्त कर रहा है और किसको पहुँचा रहा है, ये Trophic structure है। अर्थात ऊर्जा का प्रवाह इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। तो प्राथमिक स्रोत जो ऊर्जा का है वो सूर्य है। सूर्य से ऊर्जा को प्रोड्यूसर्स प्राप्त करते हैं और उस ऊर्जा को केमिकल एनर्जी में बदलते हैं। फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है, इसी के द्वारा सूर्य की ऊर्जा केमिकल एनर्जी में बदल जाती है। अब ये जो केमिकल एनर्जी बनी पौधों के द्वारा, इसमें काफ़ी ऊर्जा तो पौधे स्वयं अपने रेस्पायरेशन के लिए उपयोग में ले लेते हैं और जो शेष बचता है उस बचे हुए को बायोमास के रूप में संग्रहित कर लेते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं। अब जितना भी ये बायोमास उत्पन्न हुआ प्रोड्यूसर्स के द्वारा, हर्बीवोर इन्हीं पर आश्रित होते हैं, इनको खाते हैं। लेकिन ध्यान रखना है कि पूरा का पूरा प्लांट बायोमास हर्बीवोर्स के द्वारा खाया नहीं जाता है, इसका बहुत कम भाग खाया जाता है, काफ़ी भाग डीके कर जाता है, डिकम्पोजर्स द्वारा नष्ट किया जाता है और डिकम्पोज किया जाता है। और लगभग कुल जितना भी बायोमास प्रोड्यूसर्स उत्पन्न करते हैं उसका 10% भाग ही हर्बीवोर खा पाते हैं।
और फिर वही हर्बीवोर भी यही करते हैं कि काफ़ी ऊर्जा अपने रेस्पायरेशन और अन्य गतिविधियों में खर्च कर देते हैं और बचा हुआ भाग उनके शरीर में बायोमास के रूप में इकट्ठा हो जाता है। अब ये हर्बीवोर्स जो हैं, इन्हें कार्निवोर खाते हैं। तो सारे हर्बीवोर कार्निवोर के द्वारा नहीं खाए जाते हैं। काफ़ी हर्बीवोर अपनी प्राकृतिक मृत्यु से मर जाते हैं, उनको कोई खा नहीं पाता है, वैसे ही सड़ जाते हैं, डिके कर जाते हैं। तो माना यह जाता है कि 10 प्रतिशत हर्बीवोर ही कार्निवोर्स के द्वारा खाए जाते हैं, बाकी अपने आप नष्ट हो जाते हैं। और अब जो कार्निवोर अर्थात consumer grade second, secondary consumer, इस ऊर्जा को हर्बीवोर से प्राप्त करते हैं, वो भी कुछ ऊर्जा रेस्पायरेशन में खर्च करते हैं और बचे हुए को बायोमास के रूप में शरीर में इकट्ठा करते हैं। कंज्यूमर थर्ड कंज्यूम या टर्शियरी कंज्यूमर ये सेकेंडरी कंज्यूमर को खाते हैं और फिर वही प्रक्रिया होती है कि पूरी की पूरी ऊर्जा किसी भी स्तर से अगले स्तर तक नहीं पहुंच पाती है। अंत में डिकम्पोजर इस ऊर्जा का कुछ हिस्सा अपनी मेटाबॉलिज्म पर खर्च करते हैं और बहुत थोड़ा सा हिस्सा स्टोर करते हैं, बाकी का प्रकृति को वापस छोड़ देते हैं, प्रकृति में भेज देते हैं। तो ये ऊर्जा का प्रवाह आप देखेंगे यूनिडायरेक्शनल, एक ही दिशा में होता है, प्रोड्यूसर से कंज्यूमर और कंज्यूमर से डिकम्पोजर की तरफ, उल्टी दिशा में इसका प्रवाह नहीं होता है। लोअर ट्रॉफिक लेवल से हायर ट्रॉफिक लेवल, प्रोड्यूसर मैंने बताया था सबसे लोअर ट्रॉफिक लेवल है, तो प्रोड्यूसर से कंज्यूमर की तरफ अर्थात लोअर ट्रॉफिक लेवल से हायर ट्रॉफिक लेवल की तरफ ही ऊर्जा का प्रवाह होता है, जिसको यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ एनर्जी कहते हैं। एक दिशा में ऊर्जा की प्रवाह। प्रत्येक स्तर पर लगभग 10 प्रतिशत ऊर्जा ही अगले स्तर तक स्थानांतरित होती है, बाकी 90 प्रतिशत या तो रेस्पायरेशन तथा मेटाबॉलिक एक्टिविटीज में जीव द्वारा खर्च की जाती है या फिर वेस्ट हो जाती है और डिकम्पोजर्स के द्वारा यूज की जाती है। तो इस तरह से हमने देखा कि ये ट्रॉफिक स्ट्रक्चर पूरी इकोसिस्टम के संचालन करने वाले संपूर्ण सेटअप का नाम है और उसमें अलग-अलग लेवल बने हुए हैं, खाने के और खाए जाने के स्तर बने हुए हैं जो ट्रॉफिक लेवल कहलाते हैं। लोअर ट्रॉफिक लेवल से हायर ट्रॉफिक लेवल की तरफ निरंतर ऊर्जा का प्रवाह होता रहता है और ये ऊर्जा एक स्तर से दूसरे स्तर तक लगभग दस प्रतिशत पहुंचाई जाती है। धन्यवाद बच्चों।